सो गाइज आज है संडे और आप सॉरी आज है मंडे, आज है वेनसडे और इस संडे को मैंने Q N A video upload नहीं किया था because शादी। इससे पहले मेरे साथ कभी ऐसा नहीं हुआ कि शादी की वजह से मैंने क्यू एन ए वीडियो बनाना छोड़ दिया, लेकिन इस बारी हो गया, थोड़ा स्पेशल था। By the way sorry for late. तो चलिए अब चलते हैं क्यू एन ए की ओर। आप लोगों ने काफी ज्यादा क्वेश्चंस पूछे थे, अब सभी क्वेश्चंस को पिक करना इम्पॉसिबल। अगर मैंने आपका क्वेश्चन पिक नहीं किया तो आप askjunnu लगाकर इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं कोशिश करूंगा नेक्स्ट संडे को पिक करने की। तो चलिए अब चलते हैं क्यू एन ए की ओर। बट आगे बढ़ने से पहले अपने भाई का नाम भी जान लीजिए। मेरा नाम है जुनैद और आप देख रहे हैं इंटरेस्टिंग चैनल junnu ki tech. चैनल पर नए हो तो भाई सब्सक्राइब कर दीजिए, यहाँ पर आपको जेन्युइन कंटेंट मिलता है और मिलता रहेगा। बाय the way Sunday वाले दिन मैंने एक वीडियो अपलोड किया था, तो उस वीडियो के नीचे भी कमेंट्स आए थे कि भाई क्यू एन ए वीडियो कहाँ है। अगेन सॉरी गाइस, मैं बहुत ज़्यादा लेट वीडियो बना रहा हूँ because मैं बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो चुका था। एक तो घर पे काम चल रहा है, दूसरा फर्स्ट जुनैद तू पागल है, wait. Next east and west Junnu ki tech is best, मिल गया जवाब। बाय the way Junaid पागल है, junnu ki tech बेस्ट है, आप भी सही हो। नेक्स्ट भाई मुझे किसी चैनल के साथ कोलैब करना है, कैसे करूं? मैं जिन्हें भी कांटेक्ट करने की कोशिश करता हूं वो मुझे कोई जवाब नहीं देते, प्लीज पिक my question. तो यहाँ पे मैं आपसे इतना ही कहना चाहूंगा कि भाई किसी से रिक्वेस्ट मत कीजिए कि मेरे साथ कोलैब कर ले। एक बार मैसेज करो, कोलैब करता है तो ठीक है, नहीं करता नो प्रॉब्लम। तो यहाँ पे आपको बहुत कुछ सीखने के लिए मिलता है। अभी आपके साथ कोई कोलैब नहीं कर रहा because आपके व्यूज नहीं आ रहे, तो आपको रेगुलर वीडियोस अपलोड करने चाहिए। मेहनत करो, व्यूज अप करो, कैसे भी करके अपने पास ऑडियंस लेकर आओ। एक दिन सामने वाला बंदा आपके पास खुद आएगा। जिद्दी बनकर दिखाओ कि एक लाख सब्सक्राइबर्स मेरे को इतने टाइम में करने हैं, वो बंदा आपके पास खुद मैसेज करेगा। जिद्दी बनो। नेक्स्ट भाई व्लॉग वीडियो एडिटिंग कैसे करते हो, प्लीज पिक my question. मैं अपनी सभी वीडियोस की एडिटिंग पावर डायरेक्टर से करता हूं और अपने इस वाले स्मार्टफोन से। मेरे पास लैपटॉप भी है बट मैं इनसे नहीं करता because मेरे को मोबाइल से एडिटिंग करने में ज्यादा मजा आता है। नेक्स्ट भाई मेरी माँ आपको बहुत पसंद करती है, मिलना चाहती हैं। नमस्ते आंटी जी, और अगर मैं आया तो जरूर मिलूंगा। नेक्स्ट आपकी शादी कितने तारीख को है, आपकी बीवी कितनी पढ़ी लिखी है। नीचे लिखा हुआ है आप लव मैरिज करोगे या अरेंज मैरिज, वो मेरे को नहीं पता, बट पढ़ी लिखी कितनी है वो भी मेरे को नहीं पता। बाय the way पता है मेरे को, नहीं बताना बस। नेक्स्ट भाई गूगल एडसेंस से वीडियो प्रमोट करने पे यूट्यूब के एल्गोरिथम को पता चल जाएगा। अगर पता चल भी गया तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगा ना। पहली बात तो ये गूगल एडसेंस से वीडियो प्रमोट नहीं किया जाता, गूगल adwords से वीडियो को प्रमोट किया जाता है। और अगर आप गूगल adwords से अपनी वीडियो को प्रमोट करते हो तो उससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती, यूट्यूब को पता चल जाता है। आप जिस वीडियो को प्रमोट करते हो उसका वॉच टाइम काउंट नहीं किया जाता, ओनली सब्सक्राइबर्स काउंट होते हैं। तो अगर आप गूगल adwords के थ्रू अपनी यूट्यूब वीडियोस को प्रमोट करना चाहते हो, व्यूज लेकर आना चाहते हो, सब्सक्राइबर्स इंक्रीज करना चाहते हो बहुत कम पैसों में, तो ऊपर आई बटन में वीडियो आ गया होगा, उस वीडियो को जाकर देख लेना, आप गूगल adwords से वीडियो प्रमोट करना सीख जाओगे। नेक्स्ट भाई क्या 2021 में वॉइस ओवर वाले यूट्यूब चैनल मोनेटाइज होंगे, प्लीज पिक my question.
बिल्कुल होंगे अगर आपका कंटेंट जेन्युइन है, अगर आप फ्रॉड नहीं कर रहे हो, किसी भी गलत एप्लीकेशन के बारे में नहीं बता रहे हो, तो आपका यूट्यूब चैनल मोनेटाइज हो जाएगा। आपका कंटेंट जेन्युइन होना चाहिए। तो अगर आपका कंटेंट जेन्युइन है, लोग उसको पसंद कर रहे हैं, आपको रिस्पॉन्स अच्छा मिल रहा है, यूट्यूब का एल्गोरिदम खुद समझ जाता है और आपके चैनल को रिव्यू करता है, उसके बाद आपका यूट्यूब चैनल मोनेटाइज कर दिया जाता है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती। तो जेन्युइन कंटेंट प्रोवाइड कीजिए। नेक्स्ट, भाई अगर चैनल पर कॉपीराइट क्लेम आया है और वो वीडियो डिलीट कर दे तब क्या चैनल मोनेटाइज हो सकता है? प्लीज पिक माय क्वेश्चन. और हाँ, लव you भाई from UP, thank you so much. और अगर आपकी वीडियोस पे कॉपीराइट क्लेम आ जाता है तो वीडियोस को डिलीट करने की कोई जरूरत नहीं है, यूट्यूब चैनल तो आपका मोनेटाइज हो जाएगा, लेकिन आप किसी का कंटेंट यूज ना करो तो ज्यादा बेहतर है, फिर आपको कॉपीराइट क्लेम नहीं मिलेगा। और अगर कॉपीराइट क्लेम मिल जाता है तो इससे क्या होता है कि रिवेन्यू शेयर होता है, जितना आप उस वीडियो से पैसा कमाओगे उसको मिलेगा जिसका आपने कंटेंट यूज किया। तो अपना कंटेंट बनाइए, क्लेम आपके पास फिर नहीं आएगा और वीडियोस डिलीट करने की कोई जरूरत नहीं है। नेक्स्ट, भाई ये बताओ कि शॉर्ट वीडियोस का मोनेटाइजेशन ऑन हो जाएगा पर एड्स आएंगे या नहीं? मोनेटाइजेशन ऑन हो जाएगा और आपकी वीडियोस पे एड्स भी आएंगे। यूट्यूब में जो शॉर्ट्स वाला सेक्शन है, आप स्वाइप कर करके वीडियोस देखते हो, अगर आपका वीडियो वहां पर चलता है तो आपकी यूट्यूब वीडियोस पे एड्स नहीं आएंगे। मैंने एक शॉर्ट वीडियो अपलोड किया था, उस पर एड्स भी ठीक ठाक आए, आप स्क्रीनशॉट देख सकते हो, इतने व्यूज़ पे मेरे को इतने डॉलर मिल गए। तो अगर आपका शॉर्ट वीडियो शॉर्ट वाले सेक्शन में चलता है तो आपकी वीडियोस पे ऐड नहीं आते, तो उसका अर्निंग नहीं मिलता। जो नॉर्मली आपकी वीडियो को डायरेक्ट यूट्यूब चैनल पर आकर देखता है तो आपकी वीडियो पर क्लिक करता है तो एड्स भी आते हैं, तो उसका रिवेन्यू जनरेट होता है। नेक्स्ट, पिक माई क्वेश्चन, मान लो अगर आपकी शादी हो गई तो आपकी बीवी बोलेगी, भाई बीवी नहीं बीवी होता है वो, यूट्यूब या मैं, तो आप किसकी साइड लोगे, यूट्यूब की या बीवी की? देखो भाई मैं यूट्यूब की साइड लूंगा, तो बाद में वो मेरे को पीटेगी, वो मैं आपको नहीं बताऊंगा। तो आपके सामने तो मैं आपकी साइड लूंगा और उसके सामने उसकी साइड।
कुछ भी।
नेक्स्ट, भाई इस टाइम पे गेमिंग और एक्सपेरिमेंट चैनल ग्रो हो सकते हैं, प्लीज पिक माय क्वेश्चन. भाई बिल्कुल हो सकते हैं, आप ये मत सोचो कि ये वाला चैनल ग्रो नहीं होगा वो वाला चैनल ग्रो नहीं होगा, सभी चैनल्स ग्रो हो सकते हैं अगर आप कंटेंट अच्छा प्रोवाइड कराते हो, कोई सा भी कैटेगरी का है, कोई भी कैटेगरी का। कंसिस्टेंसी मेंटेन करके चलना है और उसे अलग वीडियोस बनाने हैं और आपको रेगुलर कंटेंट देना है तो देना है, तो आपका यूट्यूब चैनल ग्रो हो जाएगा और उसे अलग होना चाहिए। नेक्स्ट, आपके जैसा कैसे बोले? देखो भाई पहले मेरे को भी सही तरीके से बोलना नहीं आता था, अब यूट्यूब पर रेगुलर वीडियोस बना रहा हूँ, 500 से ज़्यादा वीडियोस मैंने बना दिया, तो भाई अब तो सही मैं बोल लेता हूँ। स्टार्टिंग में किसी पे भी सही तरीके से बोलना नहीं आता, आप ओल्ड वीडियोस जाकर देखोगे तो भाई मैं भी सही तरीके से नहीं बोल पाता था। बाय the way आप मेरी तरह नहीं बोल पाओगे because मैं अपनी आवाज को से निकालता हूँ, आपका गला खराब हो जाएगा फिर। नेक्स्ट, भाई आप स्कूल लाइफ में बैक बेंचर थे या फ्रंट बेंचर? मैं हमेशा फ्रंट बेंच पे बैठता था लेकिन हासिल कुछ नहीं किया। नेक्स्ट, भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भाई पबजी वीडियो पर हिंदी सॉन्ग लगा लो तो भाई कॉपीराइट क्लेम आ जाता है, भाई सब लगाते हैं, मैं किससे लगाऊं? प्लीज भाई भाई आंसर जरूर देना प्लीज भाई। तो भाई मेरी बात सुनो, देखो अगर आप किसी का भी सॉन्ग यूज करोगे तो आपको क्लेम दे सकता है और बिल्कुल दे सकता है। तो मैं आपको इतना ही कहना चाहूँगा कि आप पहले तो स्क्रीन रिकॉर्ड कर लीजिए पबजी खेलते वक्त, जब वीडियो को एडिट करोगे उसके बाद आप वॉइस ओवर कर सकते हो, अपना वॉइस लगा सकते हो। पहला ऑप्शन तो आपके पास ये है, इससे आपको स्ट्राइक नहीं मिलेगा। सेकंड, आप नॉन कॉपीराइट म्यूजिक यूज़ कर सकते हो, लेकिन क्या होता है कि जब आप नॉन कॉपीराइट म्यूजिक यूज़ करते हो तो लोगों को इंटरेस्ट नहीं आता देखने में, तो आप वॉइस ओवर कीजिए, मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा। अगर आप वॉइस ओवर करके वीडियो को अपलोड करोगे तो भाई ज़्यादा बेहतर रहेगा, उससे आपकी जान पहचान भी बनेगी और लोग आपको ज़्यादा सब्सक्राइब करेंगे। आप नॉर्मली बैकग्राउंड म्यूजिक लगा दोगे तो भाई सामने वाले बंदे को इंटरेस्ट नहीं आएगा। Next, what is S E O? S E O का फुल फॉर्म होता है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। अगर आप अपनी यूट्यूब वीडियो को एस ई ओ करके अपलोड करते हो या फिर आप ब्लॉगर हो, ब्लॉग अपना एस ई ओ करके लिखते हो तो आपका ब्लॉग रैंक कर जाता है। अब एस ई ओ आपको सीखना पड़ता है। यूट्यूब वीडियो का एस ई ओ करना सीखना चाहते हो तो ये वाला वीडियो देख लेना, आप अच्छे तरीके से सीख जाओगे और लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। अपनी वीडियो को रैंक कराने के लिए, वायरल कराने के लिए आपको एस ई ओ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, अदरवाइज आपका वीडियो वायरल नहीं होता है। नेक्स्ट, जुन्नू भाई अब यूट्यूब 1000 सब्सक्राइबर पर bronze play button देने लगा है, मेरे एरिया के लोग बोले हैं, प्लीज़ ब्रो आंसर मी। देखो भाई अभी तक तो ऐसा कुछ नहीं है, यूट्यूब की साइड से अभी तक ऐसा कोई भी अपडेट नहीं आया है और आएगा तो मैं आपको ज़रूर बता दूंगा वीडियो बनाकर। तो अभी के टाइम में आपको वन लाख सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करने पर सिल्वर play button मिलता है और आपका चैनल वेरीफाई हो जाता है, टिक लग जाता है। नेक्स्ट, भाई आपको जिम में जाते हुए कितना टाइम हुआ है और आप दिन में कितने टाइम वर्कआउट करते हो और आपने कौन सा सप्लीमेंट लिया है? मैं आज फिर बोलूँगा भाई आपकी वीडियो देख के कुछ अपनी सी फीलिंग आती है। Thank you so much भाई। और जिम मैंने रेगुलर फाइव मंथ किया है और फाइव मंथ में भाई रिजल्ट अच्छा आ रहा था और मैंने कोई भी सप्लीमेंट नहीं लिया है और मैं एक से दो घंटे वर्कआउट करता था। दो घंटे कभी-कभी हो जाते थे जब दो सेट एक साथ मारते थे। तो मैंने कोई भी सप्लीमेंट नहीं लिया था, मैं सिर्फ पीनट बटर लेता था ब्रेड के साथ और चिकन वगैरह खा लेता था बॉयल करके। इसके अलावा मेरा कोई और डाइट नहीं था, इसलिए मेरी बॉडी ज़्यादा अच्छी नहीं बनी। और अभी मैं एक या डेढ़ महीना हो चुका है जिम में नहीं जा रहा हूँ, अब मैं रमजान बाद जाऊंगा। नेक्स्ट, भाई आपसे कांटेक्ट कैसे करूं, मुझे अपने चैनल के बारे में कुछ पूछना है सर, आप बताइए कैसे कांटेक्ट करूं। भाई आप इंस्टाग्राम पर डीएम कीजिए, अगर मैं रिप्लाई नहीं कर पाता तो भाई आपसे रिक्वेस्ट है आप स्टोरी में मेंशन कर दीजिए, मैं हंड्रेड परसेंट आपका रिप्लाई कर दूंगा। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर आपका भी कोई क्वेश्चन है तो आप askjunnu लगाकर पूछ सकते हो। और अगर आपको ये क्यू एंड ए वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कर देना। साइड में आपको टू वीडियोस दिखाई दे रहे होंगे, दोनों में से किसी एक वीडियो पर क्लिक करो, देखो एंड एंजॉय करो। मैं आपसे मिलता हूँ किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में। ऊपर वाली वीडियो को जरूर देख लेना याद से। तब तक के लिए ध्यान रखना अपना एंड बाय बाय।